पास्ट के हमारे प्रोग्राम्स के अनुसार है। क्यों एक ही स्कूल में पढ़े हुए सारे बच्चे डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शंस में जाते हैं? क्यों सिबलिंग सेम फैमिली को बिलोंग करते हैं लेकिन डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शंस में जाते हैं? एक ही पेरेंट से बच्चे पैदा हुए लेकिन किसी को कोई चैलेंज फेस कर रहा है और कोई कुछ चैलेंज फेस कर रहा है और कोई बहुत सक्सेसफुल हो रहा है। इन सबको समझने के लिए हमें पास्ट के प्रोग्राम्स को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। और हर एक पर्सन डिफरेंट टाइप से परसीव करता है। जिस तरीके से दो लोगों की थंब प्रिंट मैच नहीं हो सकती है, हम फिंगर्स के प्रिंट्स के थ्रू भी माइंड को रीड करते हैं। डीएमआईटी एक ऐसा साइंस है जो फिंगर प्रिंट्स के अनुसार ये डिसाइड करता है कि आपकी पर्सनालिटी कैसी होगी, आपके थॉट पैटर्न्स कैसे होंगे, आप कौन सी डायरेक्शन में जाएंगे, कौन सी डायरेक्शन में जाएंगे तो ज्यादा अच्छा होगा, कैसा आपका बिहेवियर होगा, सब वो रीड करके बताते हैं। लेकिन हमको यहाँ पे समझने की जरूरत है किसी दो लोगों की परसेप्शन सेम नहीं हो सकती है। हम पांच सेंसेस से परसीव करते हैं और सिक्स सेंस से भी परसीव करते हैं। पांच सेंसेस कौन सी हैं? देखकर, सुनकर, स्मेल कर कर, टेस्ट कर कर और टच की फीलिंग के द्वारा। एंड सिक्स सेंस बहुत इंपॉर्टेंट है थॉट पैटर्न्स के द्वारा। हम कंटिन्यूसली यूनिवर्स से थॉट्स रिसीव करते रहते हैं। हमारा माइंड एक एंटीना है जो कि थॉट्स थ्रो भी करता है, थॉट्स रिसीव भी करता है। बहुत सारे थॉट्स ऐसे हैं जो अनकॉन्शियसली हमारे अंदर वर्क कर रहे हैं, हमें पता भी नहीं है कि वो काम कर रहे हैं हमारे अंदर, लेकिन वो कर रहे हैं। ऐसे बहुत सारे प्रोग्राम्स जो कि हम जानते भी नहीं है और वो काम कर रहे हैं, जिनको हम आइडियाज बोलते हैं, हम दूसरों से रिसीव करते हैं। हम आइडियाज क्या होते हैं? गुड और बैड, दूसरों से रिसीव करते हैं। तो बहुत सारे प्रोग्राम्स हमारी लाइफ में ऑलरेडी चल रहे हैं और उसके अनुसार एक बिहेवियर, एक एक्शंस प्रोड्यूस होते हैं और वो एक्शन डिसाइड करते हैं हम सक्सेसफुल होंगे या अनसक्सेसफुल होंगे। हर सक्सेस के पीछे, हर अनसक्सेस के पीछे एक प्रोग्राम लायबल है। रिग्रेशन में जरूरी नहीं पास्ट लाइफ में, इसी लाइफ में भी कोई उसका कॉज हो सकता है, मल्टीपल कॉजेस, एक लाइन। मैं आपको एक दो एग्जांपल बताता हूँ। मेरे ही एक बहुत ही क्लोज रिलेटिव, उनको सात साल से वो कंसीव नहीं हो पा रही थी। उनका जब सेशन लिया गया, सेशन लिया गया तो रिग्रेशन में ले जाया गया, रिग्रेशन में ले जाया गया तो उन्हें दिखा कि उनकी एक सिस्टर है जो थोड़ी सी पैरालाइज्ड है।
लेकिन घर वाले उसको ज्यादा प्यार करते थे। उसके दो रीजन थे, एक तो क्योंकि वो पैरालाइज्ड है, थोड़ी सी एबनॉर्मल है, तो उसको एक्स्ट्रा केयर की नीड है। प्लस किसी एस्ट्रोलॉजर ने उनको बोला था कि ये बच्ची लक्ष्मी का स्वरूप है, आपके घर आई और आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी, अब आप मल्टी मिलियनर बन जाएंगे। और ऐसा ही हुआ। जैसे ही वो बॉर्न हुई, within two to three weeks उनको कम से कम दस करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी मिला फ्रॉम मदर, नानी, उसके नानी की से उसकी डेथ हो गई, उनका कोई देखने वाला नहीं था, तो इनको पूरी प्रॉपर्टी मिला, बहुत सारा प्रॉपर्टी उनको मिला। और फिर उन्होंने पीछे मुड़ के देखा नहीं। तो एक जनरल थिंकिंग है कि उसकी तरफ उनका थोड़ा सा कंसंट्रेशन ज्यादा था। तो दो बेटियां उनकी, जो दो बड़ी बेटियां थी, चार बेटियां हैं उनको, लेकिन दो बड़ी बेटियां, फोर्थ अभी हुई नहीं थी, दो बड़ी बेटियां को थोड़ा सा इंफीरियर फील होता था। जब वो इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स में बार बार बोलते थे कि हम तो तुम्हें होनी ही नहीं चाहिए थी, तुम्हारे को तो एक ही बेटी होनी चाहिए थी और उसी का आप ध्यान रखते। फिर वो जब अकेले बैठते तो गिल्टी फील करते हैं कि देखो मदर तो मदर है, कल उठ के हमारे बच्चे हुए और हमसे ऐसा बिहेवियर करेंगे तो कैसा फील करेंगे। वो एक थॉट पैटर्न कि कल हमारे बच्चे होंगे तो वो क्या बोलेंगे हमको, अगर ऐसा बोलेंगे तो हम कैसे फील करेंगे, वो फीलिंग, वो एक तरह का डर है कि हम जैसा बिहेव कर रहे हैं ऐसा बिहेव अगर हमारे बच्चे करेंगे तो कैसा। वो जो फोबिया है, वो जो फियर है, जो उस टाइम पे पैदा हुआ, आज दोनों बहनों को कंसीव नहीं करने हो दे रहा था। एक को आठ साल शादी को हो गए थे, इसको सात साल शादी को। सबसे बड़ा मिरेकल तब हुआ जब एक बहन का, जो मेरी रिलेटिव है, उनका ट्रीटमेंट करा गया, उनको जो गिल्टी थी वो निकाली गई, मदर से सॉरी फील कराई गई, यूनिवर्स को ग्रेटिट्यूड फील कराया गया कि ऐसी मदर मुझे मिली है। कुछ थेरेपीज में कुछ काउंसलिंग्स होती हैं जो कि पास्ट लाइफ रिग्रेशन में सिखाया जाता है, उस इवेंट को डिलीट करने के लिए, वो सब उन्होंने डिलीट करा। मिरेकल तब हुआ जब कंसीव, वो जो दूसरी सिस्टर थी वो पहले कंसीव हुई। ब्लॉकेज सेम ब्लॉकेज था उनके अंदर। और ये ये भी बताता है कि हमारा माइंड एक यूनिवर्सल कॉन्शियसनेस के साथ जुड़ा हुआ है, कलेक्टिव कॉन्शियसनेस के साथ जुड़ा हुआ है। हम सबके माइंड एक दूसरे से लिंक्ड है। इसके बहुत सारे प्रैक्टिकल हम NLP में कराते हैं, बहुत सारे प्रैक्टिकल हम Hypnosis में कराते हैं, बहुत सारे प्रैक्टिकल मैं अपने क्लासेस में कराता रहता हूँ कि एक पर्सन बुक पढ़ता है और दूसरा पर्सन बताता है कि वो पढ़ रहा है, ये चीज कहीं से दूर से।
एक पर्सन जो कोई लैंग्वेज नहीं जानता उसको हम प्रैक्टिकली किसी और लैंग्वेज से बात कराते हैं, वो समझता है। क्यों समझता है? क्योंकि सामने वाला जानता है उस लैंग्वेज, वो उसके माइंड के साथ इंटरलिंक्ड हो जाता है। या किसी भी बुक को हम पांच से दस मिनट में लर्न करने की एक टेक्निक सीखते हैं। वो कैसे सीखते हैं? क्योंकि हम ऑथर्स के माइंड के साथ लिंक हो जाते हैं, कलेक्टिव कॉन्शियसनेस के साथ लिंक हो जाते हैं। बहुत सारे लोग उस बुक को पढ़ चुके हैं, उनके साथ लिंक हो जाते हैं और हम उस कॉन्शियसनेस के थ्रू अपनी लर्निंग्स को, अपनी नॉलेज को इंक्रीज करते हैं। कहने की बात यह है कि परसेप्शंस, एक लाइन आपकी लाइफ का प्रोग्राम, एक इवेंट, एक मिनट का इवेंट, जब भी आप पास्ट लाइफ रिग्रेशन थेरेपिस्ट बनेंगे आप देखेंगे एक एक लाइन, एक एक इवेंट कैसे लाइफ को रुइन कर सकता है। और इवेंट भी नहीं हुआ, परसेप्शन भी, खाली सोच भी, वहां पे इवेंट नहीं था, खाली सोच थी। कोई एक्सीडेंट देख रहे हैं, मेरे साथ ऐसा हो जाता तो मेरे साथ कैसा होता, बस वो फीलिंग, वो फीलिंग कंटिन्यूसली आपके अंदर वर्क कर रही है और आप किसी हादसे का शिकार हो रहे हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है जब हम हीलर हैं, हम थेरेपिस्ट हैं, हम लाइफ में सक्सेस चाहते हैं किसी भी लाइफ एरिया में। आज हमारे रिलेशनशिप जैसे भी हैं, आज हमारा प्रोफेशन जैसा भी है, आज हमारा बच्चे जैसे भी हैं, आज हमारे को कोई फिजिकल, मेंटल, इमोशनल चैलेंज को फेस करना पड़ रहा है, हर चीज का कहीं ना कहीं रिलेवेंस हमारे पास्ट में है, चाहे वो इस लाइफ में, चाहे वो पास्ट लाइफ में। पीएलआर मीन्स एक टर्म है, लेकिन हम रिग्रेशन करते हैं, पास्ट में कहीं जाने का रिग्रेशन करते हैं। बहुत सारे लोगों को एम्ब्रियो में प्रॉब्लम होती है, बहुत सारे यहाँ पे भी थेरेपिस्ट हैं। जब मदर किसी चैलेंज को फेस कर रही होती है, वो प्रेग्नेंट होती है और किसी चैलेंज को फेस कर रही है, किसी स्ट्रेस को फील कर रही है, एंजाइटी को फील कर रही है, कई बार वो दूसरी फैमिली में जाती है, वहां पे एडेप्ट नहीं होती है उन रिलेशंस में, उस एनवायरनमेंट में, उस स्पाउस के साथ, और वह जो थॉट पैटर्न उस टाइम पे चल रहा है उन नौ महीनों के अंदर, वो बच्चों के अंदर वर्क कर रहा होता है, जिसको हम वोम Healing बोलते हैं। वहां पे जाकर हमें हील करना पड़ता है उस टाइम को। अगर हम उस बच्चे के एंजाइटी दूर करना चाहते हैं, उस बच्चे को बहुत सारी psychological psychological problems more than ninety percent embryo में क्रिएट होती है, तो वहां पे जाके हमें ट्रीट करना पड़ता है। कई सारी प्रॉब्लम पास्ट लाइफ से इश्यूज से चली आ रही होती है। एक वंडरफुल थेरेपी है, बहुत सारे प्रैक्टिकल्स हैं उसके, और एक सीरियल पिछले जन्म का रहस्य ने उसको बहुत फेमस करा। तो छोटी छोटी क्लिप्स बनी हुई आपके माइंड में वर्क करती है, ट्रिगर्स करती है। अब क्या हमें पूरी लाइफ याद होती है?
ये जानना, ये क्वेश्चन होगा आप लोगों का कि क्या हमें पास्ट की पूरी लाइफ याद होती है? नहीं होती है। मैं आपसे पूछूं कि एक महीने पहले या चार संडे पहले आपने संडे को क्या ब्रेकफास्ट करा था, तो कितने लोगों को याद होगा? हैंड रेस, कितने लोगों को याद है कि चार संडे पहले हमने क्या ब्रेकफास्ट करा था संडे को? हैंड रेस, जिसको याद है वो हैंड रेस करेगा, अदरवाइज नॉट। अच्छा, आपने अपने बर्थडे के दिन, लास्ट बर्थडे के दिन जो पार्टी करा था उसमें क्या खाया था, कितने लोगों को याद है? हैंड रेस, जिनको याद है वो हैंड रेस। हाँ जी, hand raise, hand raise, hand raise. Last Diwali को क्या खाया था? ऐसे कपड़ों का है कि चार संडे पहले क्या पहने थे याद नहीं, पर मैरिज में क्या पहना था कितने लोगों को याद है कि अपनी अपनी मैरिज में आपने क्या पहना था, या किसी की शादी में गए थे तो क्या पहना था, कितने लोगों को याद है? कितने लोगों को याद है? Hand raise, hand raise. अपनी शादी में आपने कौन से कलर का ड्रेस पहना था? हमारा माइंड इंपॉर्टेंट चीजों को याद करता है, यही फिल्टर समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। वो कैसे परसीव करता है, वो इंपॉर्टेंट चीजों को ही याद रखता है, अदरवाइज वो डिलीट कर देता है, डिस्टॉर्ट कर देता है और जनरलाइज कर देता है। हमारे कॉन्शियस और सबकॉन्शियस माइंड के बीच में एक लेयर होती है जिसको हम क्रिटिकल माइंड बोलते हैं, जो क्रिटिक्स करता है, क्वेश्चन पूछता है कि आप क्यों एंट्री, किसी भी बिल्डिंग में गार्ड खड़ा होता है ना, बाहर क्वेश्चन पूछता है कौन से टावर में जाना है, कौन से फ्लोर पे जाना है, क्या आपका क्यों जा रहे हैं, कुछ क्वेश्चंस पुटअप करता है। वो सेटिस्फाइड हो जाता है तो जाना, अदरवाइज वो कॉल करता है कि ये आए हैं और इस पर्पस के लिए आए हैं, मैं इनको एंट्री दूं या नहीं दूं। सेम रोल क्रिटिकल माइंड का होता है। वो कोई भी चीज हम ट्वेंटी मिनट्स तक कॉन्शियस माइंड में स्टोर कर सकते हैं, फिर वो क्रिटिकल माइंड के पास चली जाती है। क्रिटिकल माइंड फाइल्स को चेक करता है कि ये फाइल्स आपके सबकॉन्शियस माइंड के पास है कि नहीं है। क्रिटिक्स को प्रोड्यूस करता है, क्वेश्चंस पूछता है बहुत सारे उसके साथ कि मैं आपको सबकॉन्शियस माइंड के पास क्यों जाने दूं। जब उसे सेटिस्फाइंग रिजल्ट मिल जाता है तब उसको वो पास ऑन करता है, या फिर वैसी फाइल आपके पास बनी हुई है पास्ट में, तब वो उसको एंटर करता है। अदरवाइज आपने दस साल तक गरीबी देखी है, आज आप कोई मिरेकुलस कोर्स करके आए हैं, विजुअलाइज कर रहे हैं, ऑडियो सुन रहे हैं, सेशंस ले रहे हैं, अफर्मेशंस बोल रहे हैं, कोई भी वर्क नहीं करेगा अनटिल और अनलेस आप जो पास्ट का थॉट पड़ा है उसको डिलीट करेंगे। थेरेपी मीन्स उसको डिलीट करना। अभी नेक्स्ट क्लास हमारा NLP में उसमें एक टेक्निक भी आपको सिखाई जाएगी कि कैसे पास्ट के थॉट को डिलीट कर कर प्रेजेंट का थॉट जो आपको डिजायर्ड स्टेट चाहिए उसको कैसे आप ओवरराइट कर सकते हैं। तो अब समझने की जरूरत है कि किसी भी चीज को चेंज करने के लिए हमको उस थॉट को निकालना पड़ेगा। थेरेपी मीन्स उस थॉट को डिलीट करना, फिर नए थॉट को डालना। और कहीं ना कहीं थॉट हमारे पास्ट में पड़ा है। तो आज हम एक प्रैक्टिकल करेंगे। पास्ट, हमने पास्ट लाइफ रिग्रेशन को बहुत समझा था हमने लास्ट संडे। जिन लोगों ने अटेंड नहीं करा वो प्लीज रिकॉर्डिंग को आज कर सकते हैं, रिकॉर्डिंग के थ्रू जा सकते हैं। आज हम समझेंगे पास्ट लाइफ रिग्रेशन की एक टेक्निक। हम आज का एक प्रेजेंट इश्यू लेंगे। किन किन के लाइफ में कोई चैलेंज है जो कि सॉल्व करना चाहते हैं। चैलेंजेस, एनी ऑफ चैलेंज, कोई भी चैलेंज, प्रोक्रास्टिनेशन हो सकता है, प्रोफेशन हो सकता है, रिलेशनशिप हो सकता है, हमारी फिजिकल प्रॉब्लम हो सकती है, मेंटल प्रॉब्लम हो सकती है, एनी डैम थिंग। किसी का भी कोई भी छोटे से छोटा चैलेंज, बड़े से बड़ा चैलेंज आप पुट ऑन कर सकते हैं। एक वर्ड में मैसेज कीजिए, एक वर्ड में मैसेज कीजिए कि वो क्या है, रिलेशनशिप है, प्रोफेशन, प्रोफेशनल है, क्या है, तो अपन उस चैलेंज की तरफ ही ज्यादा फोकस करेंगे। कोई भी एक वर्ड में डिस्क्राइब कीजिए। एबंडेंस है, फाइनेंस है, जॉय की फीलिंग है कि मैं जॉय की फीलिंग नहीं कर पाता हूँ, स्ट्रेस, टेंशन, एंजाइटी ज्यादा रहती है, किसी तरह का फियर, फोबिया। हाँ जी, ग्रेट, ठीक है। तो अब हम एक सेशन करेंगे। इस इश्यू का पास्ट में क्या रिलेवेंस है। मैं उस इश्यू को आपको सोल्व नहीं कर सकता क्योंकि सबके इश्यू सेम होंगे और काउंसलिंग की नीड होती है थेरेपी के लिए। लेकिन आज हम उस इश्यू से पास्ट का क्या इश्यू रिलेवेंट है, एक छोटा प्रैक्टिकल करेंगे समझने के लिए कि हम कैसे पास्ट लाइफ में कितना इजी जा सकते हैं। आप कहीं पे भी नहीं जाते, आपकी माइंड की मेमोरीज को याद करते, तरोताजा करते हैं। तो हो सकता है कि वो विजुअल फाइल्स हो, हो सकता है वो ऑडियो फाइल्स हो, हो सकता है वो काइनेस्थेटिक फाइल्स हो, हो सकता है वो सेंटेंस फाइल हो। सेंटेंस फाइल मीन्स थॉट।
खाली विचार चलते हैं। तो बहुत सारे लोग विजुअल्स की तरफ ही दिखते हैं कि मुझे दिख नहीं रहा। नहीं, अपनी सारी सेंसेस को आपको ओपन रखना है। क्या वहां पे स्मेल आ रही है, किस चीज का टेस्ट आपको याद आ रहा है, कैसी आप फीलिंग कर रहे हैं, कैसा टेम्परेचर फील कर रहे हैं, कैसे थॉट्स आपके चल रहे हैं, कैसे विजुअल्स आपके आ रहे हैं, कैसे ऑडियोस आपकी आ रही है, हर चीज को। और किसी भी तरह का इंटरफेरेंस, किसी भी तरह की इंटरप्रिटेशन हमें नहीं करनी है, क्योंकि हमें माइंड का परसेप्शन नहीं पता है कि वो कैसे परसीव करता है। तो हमें किसी भी तरह का इंटरप्रिटेशन नहीं करना है, हमें किसी भी तरह की इंटरफेरेंस नहीं करना है, किसी भी तरह की फीलिंग्स को बीच में नहीं डालना है। एज ए व्यूअर जाना है। हम आप में से बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जो कि फीलिंग्स में बहुत जल्दी फ्लो हो जाते होंगे। एक इमोशनल ड्रामा चल रहा है किसी मूवी का और रोना हमको आ रहा है। बहुत सारे लोग मोटिवेटेड, बहुत ज्यादा हाईली मोटिवेटेड हो जाते हैं। पिक्चर्स देखिए, कोई हॉकी की वो गर्ल्स की टीम थी, शाहरुख खान ने उनको वर्ल्ड कप जिता दिया और मोटिवेशन हम फील कर रहे हैं, ग्रेट, आंसू निकल रहा है उनकी जीत पे। ऐसा कुछ नहीं करना है हमें, हमें किसी भी तरह की फीलिंग्स को इंटरप्ट नहीं करना है। हमें ओनली और ओनली एज ए व्यूअर जाना है। अगर आप उसे सॉल्व करना चाहते हैं, अपन हंड्रेड परसेंट सॉल्व कर सकते हैं। आज थेरेपी नहीं कर रहे हैं क्योंकि थेरेपी के लिए हर एक पर्सन को एक पर्सनल सेशन होता है, चाहिए होता है। मैं आपको थेरेपिस्ट बनाना चाहता हूँ, थाउजेंड्स ऑफ लोगों की आप मदद कर सके। एक अवेयरनेस स्प्रेड करने के लिए अपन ये सेमिनार स्टार्ट करें, तो आप अवेयर होएं कि इस इशू का, ये इतना बड़ा इशू है मेरे लाइफ का, और एक लाइन उसके लिए लाइबल है। एक छोटा सा इवेंट में इस लाइन को अगर डिलीट कर देता हूं तो मेरी लाइफ फिर से चेंज हो सकती है। उसको समझने के लिए हम ये प्रैक्टिकल कर रहे हैं। तो जिसको पानी पीना हो, दो मिनट का है गैप, पानी पी लीजिए, फ्रेश हो जाइए। हम जब ट्रांस में जाते हैं बहुत थर्स्टी फील करते हैं क्योंकि हमारे अंदर ऑक्सीजन लेवल बढ़ जाता है। मम्स बहुत आते हैं, ऊपर नीचे बोन मूव होती है, मम्स बहुत आती है। तो प्लीज इनफ वाटर स्टोरेज आप ले लीजिए, एक दो ग्लास पी लीजिए, जिससे कि जिसको फ्रेश होना है फ्रेश होके आ जाइए। तो अपन दो मिनट में स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को।
किसी भी एक चैलेंज को आपको पिक करना है लाइफ का, किसी भी आपके फिजिकल इशू है, आपका मेंटल इशू है, आपका प्रोफेशनल, फाइनेंशियल, रिलेशनशिप, कोई भी चीज, एक इंपॉर्टेंट चीज पिक करनी है। ऐसे ही नहीं कि आजकल देखो माइंड किसी इंपॉर्टेंट चीज के ऊपर ही वर्क करता है, किसी स्पेसिफिक चीज पे वर्क कर रहा है। तो जो लोग रैंडम करना चाह रहे हैं वो लोग प्लीज लीव कर ले। किसी को अपने लाइफ के किसी इंपॉर्टेंट इशू के लिए वर्क करना है वो प्लीज अपने उस इंपॉर्टेंट इशू को, किसी एक को, चार पांच लेंगे तो कंफ्यूज हो जाएंगे, किसी एक इशू को आज लीजिए और अपन उसका आगे सब लोग स्टार्ट करें। सभी लोग अपने पीछे सपोर्ट रखेंगे, पीछे आपके बैक सपोर्ट होनी चाहिए। और जो भी लोग ड्राउन होंगे, जब आपकी बॉडी हैवी हो जाएगी, आपकी बॉडी ड्राउन होगी, या आगे की तरफ हमको नींद आती है तो झोंके आती है ना ऐसे आगे की तरफ या पीछे की तरफ, तो जब भी आप ड्राउन होंगे पीछे की तरफ होंगे। एक दो बार करके देखिए ऐसे, वन टू थ्री, ऐसे दो तीन बार होइए। यस, हमारे माइंड को प्रोग्रामिंग की जरूरत होती है। अगर आपने दो तीन बार उसे प्रोग्राम कर दिया तो आपको पीछे लेके जाएगा, आगे नहीं लेके जाएगा। ठीक है, सपोर्ट सबको होना चाहिए विदाउट एनी फियर। ऐसा कुछ नहीं होता है कि कोई पास्ट लाइफ में ही रह जाता है, ऐसा कुछ नहीं है। ये हमारी मेमोरी से हम उन्हें रिकॉल करते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे ही सोचते हैं, बहुत सारे लोगों को डराया जाता है कि आप ये अकेले में मत करना, ऐसा मत करना, वैसा मत करना, बहुत सुपरफिशियल बनाया जाता है। कुछ भी नहीं है, एक मेमोरी को रिकॉल करने की टेक्निक्स है। जब भी आपकी आंख खुले, कोई बेल बजे तो ऐसा नहीं आप बहुत ही कंफ्यूज हो रहे हैं कि मैं उठूं कि नहीं उठूं। आप उठ सकते हैं और बेल खोल, डोर खोल सकते हैं, या कोई इंपॉर्टेंट काम आ गया तो आपका सेशन वहां पे फिनिश हो जाएगा। लेकिन आप अनकंफर्टेबल फील मत करना, किसी भी तरह की नई फीलिंग को क्रिएट मत कर देना कि ऐसा ना हो जाए कि अब वही वहीं रह जाऊं, वहीं की मेमोरी सी रह जाए, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। ठीक है, स्टार्ट करें, सब रेडी हैं? ओके, Close your eyes, close. ठीक है, कैमरास ओपन कर दीजिए। कैमरास ओपन करेंगे ना तो आपकी प्रेजेंट सिचुएशंस भी हमें वर्क करेंगे, कोई एग्रेशंस भी होंगी तो हम उस पर काम कर पाएंगे। प्लीज कैमरास ऑन कर दीजिए सब लोग। Okay, close your eyes, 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 close your eyes. लंबे गहरे श्वास लीजिए और पूरा ध्यान रखिए अपनी सांसों के ऊपर। लंबा गहरा श्वास और पूरा ध्यान रखिए अपनी सांसों के ऊपर। लंबा गहरा श्वास और पूरा ध्यान रखिए अपनी सांसों के ऊपर। लंबा गहरा श्वास और पूरा ध्यान रखिए अपनी सांसों के ऊपर। लंबे गहरे श्वास और पूरा ध्यान रखिए अपनी सांसों के ऊपर। लंबे गहरे श्वास और पूरा ध्यान रखिए अपनी सांसों के ऊपर। लंबे गहरे श्वास और पूरा ध्यान रखिए अपनी सांसों के ऊपर। आप देख रहे हैं कि हर सांस को लेने और छोड़ने के साथ आपकी पूरी बॉडी एकदम लूज, लिम्प और रिलैक्स होती चली जा रही है। लूज, लिम्प और रिलैक्स, लूज, लिम्प और रिलैक्स, लूज, लिम्प और रिलैक्स, लूज, लिम्प और रिलैक्स, लूज, लिम्प और रिलैक्स होती चली जा रही है। इमेजिन कीजिए अपने सामने एक ब्लैक बोर्ड को विजुअलाइज कीजिए, इमेजिन कीजिए। जो लोग विजुअलाइज नहीं कर पा रहे हैं, इमेजिन कीजिए खाली कि आपके सामने एक ब्लैक बोर्ड है। उस ब्लैक बोर्ड पे बहुत बड़ा सर्कल ड्रॉ कीजिए। इमेजिन कीजिए कि आप वहां पे एक बड़ा सर्कल ड्रॉ कर रहे हैं। अब इस सर्कल में आपको हंड्रेड लिखना है, वन डबल जीरो हंड्रेड। एक बार लिखने के बाद आपको उसको रब करना है, लेकिन दो बातों का ध्यान रखना है कि हंड्रेड का कोई भी पार्ट रह नहीं जाए, सर्कल की लाइन को किसी तरह का डिस्टर्बेंस ना हो। जब भी आप रब कर रहे हो, सर्कल के लाइन को किसी भी तरह से टच नहीं होना चाहिए आपका डस्टर, और हंड्रेड को रब कीजिए। अब वहां पे नाइन्टी नाइन लिखिए।
और फिर 99 को रब कीजिए। दो बातों का ध्यान रखना है कि 99 का लाइन रह नहीं जाए किसी भी तरह से, किसी भी तरीके से सर्कल की लाइन डिस्टर्ब ना हो पाए। आप पूरे कंसंट्रेशन के साथ ये काम कर रहे हैं, पूरे फोकस के साथ ये काम कर रहे हैं। 98, 98 को लिखिए और फिर रब कीजिए। दोनों बातों का ध्यान रखना है कि 98 का लाइन रह नहीं जाए, सर्कल का लाइन किसी तरह से डिस्टर्ब ना हो पाए। 97, 97 को लिखिए और रब कीजिए। हर डिजिट को लिखने और रब करने के साथ आपकी बॉडी रिलैक्स होती चली जा रही है, आपका माइंड एकदम रिलैक्स होता चला जा रहा है। आप पूरे फोकस के साथ ये काम कर रहे हैं। 95, 95 को लिखिए और रब कीजिए। हर डिजिट को लिखने और रब करने के साथ आपका माइंड एकदम रिलैक्स होता चला जा रहा है, आप एकदम थॉटलेस होते चले जा रहे हैं। 94, 94 को लिखिए और रब कीजिए। हर डिजिट को लिखने और रब करने के साथ आप और डीपर और डीपर रिलैक्स होते चले जा रहे हैं, और डीपर और डीपर और डीपर और डीपर और डीपर और डीपर रिलैक्स होते चले जा रहे हैं। हर डिजिट को लिखने और रब करने के साथ आप माइंड की और डीपर और डीपर लेवल्स में चले जा रहे हैं, और डीपर और डीपर और डीपर और डीपर और डीपर और डीपर लेवल्स में चले जा रहे हैं। 93, 93 को लिखिए और रब कीजिए। हर डिजिट को लिखने और रब करने के साथ आप एकदम रिलैक्स होते चले जा रहे हैं, स्लीपी ड्राउजी फील करते चले जा रहे हैं। आपकी आईज हैवी होती चली जा रही है, आपकी बॉडी हैवी होती चली जा रही है और आप एकदम स्लीपी ड्राउजी फील करते चले जा रहे हैं। Sleepy and drowsy, sleepy and drowsy, sleepy and drowsy, sleepy and drowsy feel करते चले जा रहे हैं। 92, 92 को लिखिए और रब कीजिए। हर डिजिट को लिखने और रब करने के साथ आपको ऐसा एहसास हो रहा है कि आपको नींद आती चली जा रही है, गहरी नींद आती चली जा रही है और गहरी नींद आती चली जा रही है। मन एकदम शांत होता चला जा रहा है और आप एकदम गहरी और गहरी नींद की तरफ चले जा रहे हैं। 91, 91 को लिखिए और रब कीजिए। हर डिजिट को लिखने और रब करने के साथ आप स्लीपी ड्राउजी फील करते चले जा रहे हैं और गहरी और गहरी नींद की तरफ चले जा रहे हैं।
स्लीपी और ड्राउजी, स्लीपी और ड्राउजी, स्लीपी और ड्राउजी, स्लीपी और ड्राउजी, स्लीपी और ड्राउजी फील कर रहे हैं। नाइन जीरो नाइन्टी, नाइन्टी को लिखिए और रब कीजिए। हर डिजिट को लिखने और रब करने के साथ आप माइंड की और डीपर और डीपर लेवल्स में चले जा रहे हैं, और डीपर और डीपर और डीपर और डीपर और डीपर और डीपर लेवल्स में चले जा रहे हैं। एटी नाइन, एटी नाइन को लिखिए और रब कीजिए। जैसे जैसे आप डिजिट लिखते जा रहे हैं और रब करते चले जा रहे हैं, पूरी बॉडी एकदम नम होती चली जा रही है, सुन होती चली जा रही है। ऐसा लग रहा है चारों तरफ बर्फ रख दी हो बॉडी के। एक चिलिंग एक्सपीरियंस को आप फील कर पा रहे हैं। पूरी बॉडी एकदम चिल्ड होती चली जा रही है और जैसे जैसे वो चिल्ड होती चली जा रही है, एकदम नम होती चली जा रही है, एकदम सुन होती चली जा रही है। याद कीजिए उस एहसास को जब कभी आपने ठंडे पानी में या बर्फ में काफी देर हाथ रखा था और आपका हाथ एकदम सुन हो गया था। वैसा ही एक्सपीरियंस आप अभी फील कर पा रहे हैं पूरी बॉडी पे, और पूरी बॉडी एकदम नम होती चली जा रही है। नम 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 नम। एटी एट, एटी एट को लिखिए और रब कीजिए। दो बातों का ध्यान रखना है कि एटी एट की लाइन किसी तरह से रह नहीं जाए, सर्कल की लाइन किसी तरह से डिस्टर्ब ना हो पाए। हर डिजिट को लिखने और रब करने के साथ आप माइंड के और डीपर और डीपर लेवल्स में चले जा रहे हैं, और डीपर और डीपर लेवल्स, और डीपर और डीपर लेवल, और डीपर और डीपर लेवल्स में चले जा रहे हैं, और डीप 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 चले जा रहे हैं। एटी सेवन, एटी सेवन को लिखिए और रब कीजिए। जैसे जैसे आप डिजिट्स को लिख रहे हैं और रब कर रहे हैं, पूरी बॉडी स्लीपिंग मोड में चली जा रही है और नम होती चली जा रही है। नम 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 नम, और गहरी नींद, और गहरी नींद, और गहरी नींद, और गहरी नींद, और गहरी नींद में चली जा रही है। एटी सिक्स, एटी सिक्स को लिखिए और रब कीजिए। हर डिजिट को लिखने और रब करने के साथ माइंड डिनाई करता चला जा रहा है डिजिट्स को लिखना और रब करना। सारे थॉट्स माइंड से वैनिश होते चले जा रहे हैं। केवल एक ही थॉट माइंड को बार बार हिट कर रहा है कि उसे गहरी नींद के अंदर सोना है। आपका माइंड सोना चाहता है गहरी नींद के अंदर, तो सो जाइए। You want it happen, let it happen, make it happen. आप चाहते हो गहरी नींद में सोना तो सो जाइए गहरी नींद के अंदर, और डीपर और डीपर और डीपर और डीपर और डीपर। एटी फाइव, एटी फाइव को लिखिए और रब कीजिए।
हर डिजिट को लिखने और रब करने के साथ आप माइंड की और गहरी और गहरी अवस्थाओं में चले जा रहे हैं। आप उस इंपॉर्टेंट कॉज के लिए अपने पास्ट टाइम में जा रहे हैं जहां पर कि उसका कॉज एग्जैक्टली पड़ा है। 84, 84 को लिखिए और रब कीजिए। इमेजिन कीजिए कि आपके सामने बहुत बड़ी टनल है, बहुत बड़ी गुफा है जिसमें बहुत बड़ा गेट लिखा है, गेट है और आपका पास्ट टाइम लिखा हुआ है। आप इसके अंदर ट्रेवल करना चाहते हैं और चाहते हैं अपने इस इशू के कॉज को जानने के लिए। आप अपने इस चैलेंज को अपनी लाइफ से डिलीट कर कर अपनी लाइफ को बहुत अच्छा बनाना चाहते हैं। हर वो जॉय को एंजॉय करना चाहते हैं। 82 को लिखिए और रब कीजिए। दो बातों का ध्यान रखना है कि 82 का लाइन रहने जाए, सर्कल का लाइन किसी तरह से डिस्टर्ब ना हो पाए। 81, 81 को लिखिए और रब कीजिए। हर डिजिट को लिखने और रब करने के साथ आपके लिए मुश्किल होता चला जा रहा है डिजिट्स को लिखना और रब करना। माइंड तो केवल गहरी नींद में सोना चाहता है और इस टनल के थ्रू पास्ट टाइम में जाना चाहता है। जैसे ही मैं नेक्स्ट डिजिट को बोलूंगा और रब करने को बोलूंगा, आप इस टनल के अंदर एंटर करेंगे। 8080, 80 को लिखिए और रब कीजिए और आप अपनी ट्रेवल को स्टार्ट कर रहे हैं, इस टनल के अंदर एंटर कर रहे हैं और पीछे की तरफ चले जा रहे हैं, एग्जैक्ट उस कॉज की तरफ चले जा रहे हैं जहां कहीं भी पास्ट टाइम में, वो इस लाइफ का हो सकता है, आपकी मदर के एम्ब्रियो टाइम का हो सकता है, सोल लाइफ का हो सकता है, पास्ट लाइफ का हो सकता है, पिछली कई लाइफ पहले का हो सकता है। कहीं पे भी आपका माइंड आपको इस टनल के थ्रू ले जा सकता है। Seven nine, seventy nine, seventy nine को लिखिए और रब कीजिए। यहां पर आप अपने काउंसलर को कॉल कर रहे हैं, एक ऐसा व्यक्ति, एक ऐसी एनर्जी जिस पे कि आपको सबसे ज्यादा बिलीफ है, चाहे वो कोई गॉड हो सकता है, कोई आपका फ्रेंड हो सकता है, आपके पेरेंट्स हो सकते हैं, आपके चाइल्ड हो सकते हैं, आपका कोई टीचर, मेंटर हो सकता है। ऐसा कोई भी पर्सन जिस पे कि आपको सबसे ज्यादा विश्वास है, आप उनकी हेल्प चाहते हैं इस पास्ट टाइम में ले जाने के लिए। आप फील कर रहे हैं उन्होंने आपकी राइट रिस्ट पे आपको पकड़कर उस तरफ ले जाने में आपको हेल्प कर रहे हैं। आप उस टेक्सचर्स को फील कर पा रहे हैं अपने राइट रिस्ट पे। उन्होंने बहुत टाइटली आपको पकड़ लिया है और आपको ड्रैग करते हुए उस पास्ट की तरफ ले जा रहे हैं। सेवेंटी एट, सेवेंटी एट को लिखिए और रब कीजिए। जैसे जैसे आप टनल में आगे बढ़ते चले जा रहे हैं, अंधेरा बढ़ता चला जा रहा है और डार्कनेस बढ़ती चली जा रही है, और ज्यादा और ज्यादा और ज्यादा और ज्यादा। सेवेंटी सेवन, सेवेंटी सेवन को लिखिए और रब कीजिए। दो बातों का ध्यान रखना है कि सर्कल की लाइन किसी तरह से डिस्टर्ब ना हो पाए और सेवेंटी सेवन का कोई भी पॉइंट रह नहीं जाए। आप देख रहे हैं कि अंधेरा बढ़ता चला जा रहा है, चारों तरफ कोहरा होता चला जा रहा है। सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सिक्स को लिखिए और रब कीजिए। आप देख रहे हैं कि आपको बिल्कुल कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है, बस धुआं ही धुआं है, कोहरा ही कोहरा है, चारों तरफ डार्कनेस ही डार्कनेस है। सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव को लिखिए और रब कीजिए। सेवेंटी फोर, सेवेंटी फोर को लिखिए और रब कीजिए। आपके काउंसलर्स आपको बता रहे हैं कि जैसे ही सेवेंटी डिजिट आएगी आप इस पाइप के बाहर होंगे और पास्ट के ऐसे टाइम में होंगे जहां पर एग्जैक्ट आपके प्रेजेंट इशू का कॉज पॉइंट होगा और आप मेंटली प्रिपेयर हैं उसके लिए। आप एज ए व्यूअर आज उस सीन को देखना चाह रहे हैं। किसी भी तरह की फीलिंग्स को आप वहां पे इंडल्ज नहीं करेंगे, केवल एज ए व्यूअर उस सीन को देखेंगे, उसे याद रखेंगे और वापस इस टाइम में आएंगे जिससे कि आप एक थेरेपी कर सकें और अपने लाइफ के इश्यूज को इजीली सॉल्व कर सके। सेवेंटी थ्री, सेवेंटी थ्री को लिखिए और रब कीजिए।
सेवेंटी टू, सेवेंटी टू को लिखिए और रब कीजिए। आप पास्ट के उस कॉज की तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं जो कि आपके प्रेजेंट इशू, प्रेजेंट चैलेंज का कॉज पॉइंट है। ऐसा परसेप्शन, ऐसा इवेंट जो कि पास्ट में आपके माइंड ने स्टोर करके रखा है और आज उसके अनुसार एक्शंस को प्रोड्यूस कर रहा है। आप देख रहे हैं कि कुछ रोशनी टनल के उस तरफ आपको दिखाई देने लगी है और जैसे ही मैं सेवेंटी बोलूंगा आप एग्जैक्ट उस कॉज पॉइंट पे पहुंच जाएंगे। सेवेंटी वन, सेवेंटी वन को लिखिए और रब कीजिए। सेवन जीरो, सेवेंटी, सेवेंटी को लिखिए और रब कीजिए और जैसे ही आप उसको रब करेंगे एग्जैक्टली आप उस रोशनी के अंदर आ जाएंगे, उस टाइम के अंदर आ जाएंगे जहां पे कि प्रेजेंट इशू का चैलेंज आपके पड़ा हुआ है। यहाँ पे टेन स्टेयर्स हैं जो कि आप नीचे उतरेंगे एग्जैक्ट उस प्लेटफॉर्म पे पहुंचने के लिए। आप अपने आप को देखेंगे, आप किस जेंडर के हैं, किस एज के हैं, क्या आपके प्रेजेंट लाइफ के कुछ रिलेटिव्स वहां पर हैं, क्या चल रहा है वहां पे। आपकी सेंसेस बहुत ही स्ट्रांगली उन मैसेजेस को रिसीव करेगी, उन परसेप्शंस को फिर से रीड करेंगी, उन विजुअल्स को, उन ऑडियोस को, उन काइनेस्थेटिक फीलिंग्स को एग्जैक्टली आपको रिकॉल कराएगी। मैं टेन टू वन काउंट करूंगा, हर काउंटिंग पर आप एक स्टेयर्स नीचे उतरेंगे और वन पे आप बहुत ही अच्छे से रिकॉल कर पाएंगे इन सब चीजों को। आपकी सेंसेस बहुत ही इफेक्टिवली इन रीडिंग्स को रीड करेगी। टेन, एक सीढ़ी नीचे उतरिए और मेमोरीज स्ट्रांग होती चली जा रही है। नाइन, अब बहुत ही इजीली सब चीजें रिकॉल कर पा रहे हैं। एट, आपकी सेंसेस बहुत अच्छे से आपको रीड करने में हेल्प कर रही हैं। Seven, six, five, four, three, two and one. मैं आपको दस मिनट देता हूं, आप इजीली इन सारी मेमोरीज को रिकॉल करेंगे, इन सारे इवेंट्स को, पिक्चर्स और ब्राइट होती जाएंगी, स्ट्रांग होती चली जाएंगी आपको रिकॉल करने के लिए। केवल आप किसी भी तरीके से फीलिंग्स को इंडल्ज नहीं करेंगे, आप एक थेरेपी की तरफ जा रहे हैं इस इवेंट को डिलीट करने के लिए। मेमोरीज और स्ट्रांग होती चली जा रही हैं, आपकी सेंसेस बहुत इजीली सब कुछ देख पा रही है।
आप बहुत ही अच्छा कर रहे हैं। आपकी सेंसेस आपको बहुत हेल्प कर रही हैं इन परसेप्शंस को रिकॉल करने में। आप किस जेंडर के हैं, क्या आपकी प्रेजेंट लाइफ है, पास्ट लाइफ है, क्या टाइम का ये मेमोरी है, क्या प्रेजेंट रिलेटिव्स कुछ रेलेवेंट है वहां पे, क्या चल रहा है वहां पे, आप देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं। आपकी सेंसेस एट पार वर्क कर रही है। आज का प्रेजेंट इशू क्या रेलेवेंस रखता है उस इवेंट के साथ, आप उसको कोरिलेट कर पा रहे हैं। आपके काउंसलर्स उस इवेंट को समझने में आपको हेल्प कर रहे हैं, उस इवेंट को रिकॉल करने में हेल्प कर रहे हैं। अगर कोई क्वेश्चन है आपको वहां पर तो आप अपने काउंसलर से आस्क करेंगे, वो उसका रिप्लाई भी आपको देंगे। सारी चीजें आप अच्छे से रिकॉल कर पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं, देख पा रहे हैं। सब कुछ आपको क्लियर दिखाई दे रहा है, क्लियर सुनाई दे रहा है, क्लियर समझ में आ रहा है। आपकी क्लेयर्स बहुत स्ट्रांग होती चली जा रही है, आपकी सेंसेस बहुत स्ट्रांग होती चली जा रही है। वाह, सब कुछ ऐसा दिख रहा है जैसे अपने सामने ही सब कुछ चल रहा है। बहुत ज्यादा दूर नहीं, आप तीन चार फुट की दूरी पर इस सारे सीन को इजीली देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं और समझ पा रहे हैं।
ये मेमोरीज आपके सबकॉन्शियस माइंड में इजीली आप रिसीव कर पा रहे हैं, रीड कर पा रहे हैं, आप को रिलेट कर पा रहे हैं इस इवेंट को अपने प्रेजेंट इश्यू के साथ, और माइंड को एकदम कन्विंस कर रहे हैं कि आप इस इश्यू को डिलीट करना चाहते हैं, अपनी लाइफ को बेस्ट बनाना चाहते हैं, अपनी मैनिफेस्टेशंस को पूरा करना चाहते हैं। आपके पास बहुत स्ट्रांग रीजंस हैं इस इवेंट को डिलीट करने के। मैं फाइव टू वन काउंट करूंगा, वन पे मेमोरीज और शार्प हो जाएंगी। Five, four, three, two and one. ये सारी मेमोरीज आप एज ए व्यूअर स्टोर करते चले जा रहे हैं। और इसी के साथ मैं वन टू थ्री काउंट करूंगा। थ्री पे आप एकदम अवेयर होंगे, प्रेजेंट स्टेट में होंगे, अपनी आंखें खोलेंगे और प्रेजेंट टाइम में आ चुके होंगे। वन, आप प्रेजेंट टाइम की तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं। टू, एकदम अवेयर होते चले जा रहे हैं आप कहाँ पर बैठे हैं, किस टाइम में हैं, एकदम प्रेजेंट मोमेंट में आ जाएंगे। सारी मेमोरीज पास्ट के आपको याद होंगी। And three, open your eyes, open your eyes. जब आप संपूर्ण स्वस्थ समझे अपने आप को, अपनी थोड़ी बॉडी को मूव कीजिए, हैंड्स को पंप कीजिए। ग्रेट।
एक कंप्लीट प्रोसेस नहीं था, लेकिन एक ग्लिम्स थी कि हम कैसे रिकॉल कर सकते हैं। कितना इजी है रिकॉलिंग करना। है कंप्लीट थेरेपी नहीं है, कंप्लीट प्रोसेस नहीं है, एक जस्ट अवेयरनेस इसको समझने का। थोड़ा अनम्यूट कर दीजिए ना सबको, जो वो अपने आप को अनम्यूट करेगा और बात करेगा। हाँ जी वंदिता जी, बताइए क्या फील करा आपने?
नमस्ते सर।
नमस्ते जी, नमस्ते।
मैं तो इसी लाइफ में ही थी, बट 89 में जाके मैं रुक गई थी। 89 के कुछ इवेंट्स फ्लैश हो रहे थे और अ, मेरे जो मेंटर थे, मेरे दादा, वो मुझे हेल्प कर रहे थे और कुछ समझाने की कोशिश कर रहे थे और थोड़े इमोशंस भी थे वहां पर।
ग्रेट,
मैंने उनको सॉल्यूशन के लिए भी पूछा तो उन्होंने मुझे होल्ड किया, ऐसा इमेजिनेशन हो रहा था।
ठीक है, ग्रेट ग्रेट। यही मैं आपको समझाता हूँ। लोग क्या करते हैं कि पास्ट लाइफ रिग्रेशन कराने जाते हैं तो फोकस उनका पास्ट लाइफ की तरफ ही होता है। जरूरी नहीं कि पास्ट लाइफ में ऐसा भी होता है कि कई बार आपके इश्यूज अभी के और तीन चार साल पहले ही कुछ ऐसा इवेंट हुआ जो कि आज के लिए लाइबल है। कई बार सोल लाइफ में हम लाइफ बिटवीन लाइफ के बीच में कुछ ऐसा कॉन्ट्रैक्ट होता है किसी सोल के साथ जो कि आज हमें इश्यूज जनरेट कर रहा है। तो जरूरी नहीं कि पास्ट लाइफ में सारे, बहुत सारी चीजें यहाँ पर भी होती हैं जिसको कि हमें सॉल्व करना चाहिए।
जी।
स्वाति जी।
एक क्वेश्चन मैं और पूछ सकती हूँ? जैसे लास्ट Lama Fera में जब अ, वो अट्यूनमेंट में प्रोसेस करी थी ना, तो मुझे 10-15 मिनट जो ऑडियो सुनने के बाद बिल्कुल ट्रांस जैसा लगा और फिर ऐसा कि कोई मुझे करने नहीं देना चाह रहा है, मुझे उठा रहा है, मतलब बॉडी पे पूरा ऐसा फील हुआ कि बॉडी को कोई टर्न कर रहा है।
हाँ पूछिए पूछिए।
तो फिर मैंने अ, मतलब वहां पर ये मैं इंटेंशन भी डाल रही थी कि नहीं, मुझे तो अब और स्ट्रांगली करना ही है इसको।
ठीक है ना, कोई बात है। ऐसी एनर्जीज लाइफ में दो तरह की एनर्जीज होती है, पॉजिटिव भी होती है, नेगेटिव भी होती है।
जी।
जब हम पॉजिटिविटी की तरफ बढ़ते हैं तो किसी भी चीज को आप रिप्लेस करेंगे तो उसे थोड़ा सा दिक्कत होती है। ठीक है, ये लाइफ का पार्ट है।
स्वाति जी।
अ, जब आपने बोला कि दस स्टेयर्स आप नीचे उतर के आओगे, तब तक मैं बहुत लाइट में थी।
हम्म।
जब पहला टनल पार किया उसके बाद बहुत लाइट थी। अब जब मैंने नीचे उतरी तब अंधेरा था उधर, as if I am in some cave, किधर गुफा में गई हूँ। और उधर देखा तो बहुत साधु बैठे थे, जैसे अघोरी टाइप होते हैं। मैंने कभी उनको देखा नहीं है, फोटोज वगैरह देखी है, but it was some sort of, that sort of, group sitting over there. और मेरे मन में सिर्फ एक ही रामधुन ही बज रही थी। ये मेरा आज का एक्सपीरियंस है।
तो कभी उस म्यूजिक की तरफ आज के लाइफ में भी अट्रैक्ट हुए हैं आप?
ज्यादा करके नहीं, ये जो मेरे अ, गुरु है पीछे, मैं उनका ही ज्यादा करती हूँ और उनके इसमें ज्यादा करके अ, रामधुन का होता नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैंने फर्स्ट टाइम इतना एक्सपीरियंस किया।
ओके, ओके। ठीक है, अभी हम अपन क्या है कि इश्यूज को नहीं पूछ रहे हैं, तो उस इश्यूज को रेलेवेंट आपको बनाना पड़ेगा कि क्या रेलेवेंस होगा वहां पे, उसको समझने के लिए अपन करेंगे।
हाँ, हाँ।
प्रियंका जी, प्रियंका हलदर।
हाँ सर, मैंने आपको कॉल किया था कल, मैं वही प्रियंका हूँ।
हम्म, हम्म।
और मैंने जो देखा मतलब फर्स्ट तो मतलब उतरने के बाद मेरी पूरा बॉडी पूरा भारी हो गई थी, पूरा मतलब इतना भारी हो गया था। और मैं देख रही हूँ ना सामने जैसे किसी के साथ ना, जैसे ना, मैंने अपने रिलेशनशिप को लेके मैंने पूछा था तो देखे तो हम दोनों को अलग किया जा रहा है और बहुत मारा जा रहा है। जो मेरा मतलब जो ये थे ऑपोजिट जो भी थे, हस्बैंड थे या जो भी थे, उनको बहुत मारा जा रहा है और उसके बाद ना दोनों को अलग कर दिया जा रहा है और जैसे जला दिया जा रहा है। और कुछ स्नेक जैसा मैंने वो मतलब जैसे देखा, जैसे बीन बीन बजा रहे हैं साधु लोग के जो पकड़ के है, इस तरह से मैंने देखा कुछ।
और आज की लाइफ में भी सेम वैसा ही हो रहा है आपके साथ?
हाँ, और मुझे बचपन से स्नेक से भी बहुत सपने भी आता है और स्नेक से मुझे बहुत डर भी है मुझे।
ठीक है ना, इसका रेलेवेंस अपन देखेंगे आगे। गुरप्रीत कौर जी।
सर मुझे तो कुछ दिखा नहीं। सर गुफा तो दिखी थी, उसमें मम्मी पार करा रही थी। और उसके बाद फिर जब मैं सीढ़ियाँ उतरी ना तो मेरे को बस एक गार्डन दिखा, उसके आगे मुझे कुछ भी नहीं दिख रहा।
ठीक है।
सर कोई इसका प्रॉब्लम हो सकता है कि कुछ दिख ही नहीं रहा पास का?
नहीं, तो ऐसा अपन क्या करते हैं, 90% लोग विजुअल्स की तरफ ही ध्यान देते हैं कि कुछ दिखेगा, पर कोई जरूरी नहीं है कि 100% आदमी विजुअलेटरी हो।
बस जस्टिना नु आती होगी।
बहुत सारे लोग ऑडिटरी भी होते हैं, बहुत सारे लोग काइनेस्थेटिक भी होते हैं। तो वो जो मेमोरीज है ऑडियोस में भी हो सकती है, वो मेमोरीज यादों में भी हो सकती है। हम बैठे होते हैं, चीजें चल रही होती है, यादें आती रहती है, तो हम उन यादों की तरफ फोकस नहीं कर कर हम विजुअल्स की तरफ ज्यादा फोकस करते हैं। कई बार विजुअल्स नहीं होते, जो विजुअलेटरी पर्सन नहीं होते उनको विजुअल्स नहीं दिखते हैं। एक साइंटिफिक प्रोसेस है, उसमें कोई इफ एंड बट नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हाँ जी, बिजी क्राफ्ट।
ये सर, अ, मैंने जस्ट फील किया कि मैं डीप मेडिटेशन में हूँ, लेकिन मैं कुछ देख नहीं पाई।
और मैं आपको एक ना बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताऊं, सबकॉन्शियस माइंड कई बार इंस्टेंटली रिप्लाई नहीं करता, एक लेजी पार्ट है।
हम्म।
बहुत बार वो उस क्वेश्चन को पुटअप कर लेता है, उस क्वेश्चन की तरफ आंसर्स देने के लिए। अभी अपन ने टेन मिनट फिफ्टीन मिनट्स का प्रैक्टिकल करा है, उसको कई बार थर्टी मिनट्स रिप्लाई करने में लग जाते हैं, उसको कई बार एक घंटा रिप्लाई करने में लग जाता है, कई बार दो दो तीन तीन, प्लीज मैं मुझे बोलने दीजिए, फिर मैं दो तीन दिन लग जाते हैं उसको रिप्लाई करने में।
सर, एक्चुअली
कई बार आप पास सोएंगे रात में, कुछ ऐसी यादें चलेंगी जो कि आपको पता ही नहीं कहाँ ले जा रही है, आज कल परसों विद इन ए वीक। कई बार आपको कुछ कॉल्स आएंगे ऐसे, कई बार आप कोई सीरियल देखेंगे ऐसे इंटरेस्ट के साथ, आप बिल्कुल बैठे और सडनली आपने कोई मूवी ऑन कर दिया, उस मूवी में कुछ ऐसा नजर आ रहा है जो आपके पास्ट को रिलेवेंट। सबकॉन्शियस माइंड के रिप्लाई देने के तरीके बहुत सारे हैं। हम क्या करते हैं, जिस टाइम बैठे और उसी टाइम चाहते हैं कि ये चीजें हों, ठीक है,
एक्चुअली सर, एक्चुअली सर मेरे साथ प्रॉब्लम ऐसा होता है कि मेरे को हमेशा फील होता है कि मेरे पास बहुत पैसा है, मैं बहुत सक्सेसफुल हूँ, लेकिन एक्चुअल इन लाइफ में ना तो म- हमेशा पैसों की क्राइसिस रहता है, और म- जो भी मतलब मैंने डिग्रीज वगैरह पढ़ाई लिखाई सब में मतलब सक्सेस रहती हूँ, लेकिन when it is for money जैसे उ- उस क्षेत्र में मेरा सक्सेसफुल नहीं रहता है। हेलो।
ठीक है ना, कोई बात नहीं, उसको अपन देखते हैं आगे।
हेलो सर।
अभी अपन कुछ इशू सॉल्व नहीं कर रहे हैं, अभी तो अपन जस्ट चेक कर रहे हैं। Mausami ji,
Hello sir.
Hello
Sir मैंने कुछ ज़्यादा देखा नहीं है। मैं एक्चुअली मैं फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं किससे बुलाऊँ काउंसलिंग के लिए, तब आई रियलाइज्ड कि मुझे समझ ही नहीं आ रहा है, तो मैंने शिव जी को ही बुलाया। हम्म, भगवान को भी बुला सकते हैं बोले तो शिव जी को बुलाया। And then I could see a tunnel, I went inside और उसके बाद मुझे वैसे कुछ तो दिखा नहीं, लेकिन मैं आई फेल्ट कि मैं अंडर वाटर हूँ, अ, पानी के नीचे, लेकिन not as a human, in not in human form. वो जो भी मतलब था, I could not understand very clearly क्या है क्या नहीं है, तो आई कुड जस्ट फील कि वो मतलब पानी के नीचे ही है जो भी है, तो बस उतने में।
मौसमी जी, एक्चुअल में क्या है कि पास्ट लाइफ रिग्रेशन एक ग्रुप में नहीं किया जाता है, उसको कुछ क्वेश्चंस की भी जरूरत होती है।
हाँ जी।
सबकॉन्शियस मैंने एक बार पानी में पहुंच गया तो उससे क्वेश्चन पूछना है, आप कहाँ पर हैं, कैसा फील कर रहे हैं, क्या दिख रहा है, क्वेश्चंस।
ओह! हाँ जी।
और वो क्वेश्चंस पूछते पूछते रिप्लाई आते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
अभी अपन को कुछ नहीं, अपन को खाली ये देखना है कि अपन ट्रेवल कर पा रहे हैं।
हाँ, हाँ, तो वही सर, मतलब मैंने पानी के नीचे देखा।
कि अपने इस प्रैक्टिकल का मेन मोटिव क्या है, ट्रेवल,
हम्म, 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 हाँ sir.
या उस ट्रिगर को देखना जो ट्रिगर वर्क कर रहा है। आज उस पानी का क्या रेलेवेंस है मौसमी जी की लाइफ में। मौसमी जी को पानी अच्छा लगता है, मौसमी जी को पानी से डर लगता है, मौसमी जी थर्स्टी ज्यादा फील करती हैं, उन्हें हमेशा लगता है कि नहीं पानी मेरे को अभी और चाहिए। मौसमी जी क्या बात बार बार लेना चाहती है या बात में टाइम ज्यादा देती है, उन्हें पानी अच्छा लग रहा है और, और थोड़ा और बात ले लूं और बात ले लूं, ऐसा फील करती है। तो क्या रेलेवेंस उस वाटर का आपकी लाइफ में और क्या उस प्रेजेंट इशू से उनका रिलेशन है, ये समझने के लिए अभी अपन जस्ट ग्लिम्स देखा कि अपन कहीं ट्रेवल करके जा सकते हैं।
Okay sir, thank you sir. Sir actually मेरे, मैंने जो, अ, रेलिवेंस तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है अभी, लेकिन हाँ पानी, मैं पानी से डरती नहीं हूँ, पर मैं पानी के अंदर जाके थोड़ा टाइम अगर मैं स्पेंड करती हूँ, जैसे स्विमिंग पूल में हो गया, मैं स्विमिंग पूल में एंटर करके अगर 10-15 मिनट रह गई तो फिर आई स्टार्ट फीलिंग नॉजियस, मुझे उल्टी आने लगती है। तो ये रेलिवेंस है पानी के साथ, अदरवाइज जो मैंने सोचा था उसके साथ है या नहीं सर समझ नहीं पाई।
अभी हम प्रेजेंट इशू देखिए, हमारी परसेप्शंस को ही हमें समझ नहीं पाते।
हाँ जी।
एक ऐसा इवेंट क्यों इस लाइफ इशू में ये इशू जनरेट कर रहा है, वो प्रेडिक्शन करने के लिए एक थेरेपिस्ट की नीड होती है।
Okay sir, thank you sir.
ठीक है ना, कि कहीं ना कहीं रेलेवेंस तो है,
Hmm,
क्यों माइंड कहीं और नहीं लेकर गया, वहीं लेकर गया,
right sir.
तो कहीं ना कहीं रेलेवेंस जरूर है, उसको कभी हम समझेंगे। सागर जी, सागर जी, सागर जी जल्दी टेन मिनट्स है हमारे पास, फिर मेरा नेक्स्ट पेज पे है।
सर सर हमको सर सर हमको इसकी रिकॉर्डिंग मिलेगी कि नहीं?
हाँ, रिकॉर्डिंग मिलेगी।
बस इतना ही पूछना था मेरे को।
सुदीप्ता सिंह जी,
जी नमस्ते सर।
नमस्ते जी, नमस्ते।
अ, मैंने तो किया जो, तो मुझे एक्चुअली क्या ना कि लगा कि जैसे मैं स्टार्टिंग में तो मैं बिल्कुल ट्रांस में चली गई थी और फिर हाथ पर झिनझिनाहट हो रहा था, हाथ सुन्न हो गया था, लेफ्ट हैंड तो सुन्न हो गया था, राइट हैंड ठीक था। और मुझे लगा कि मैं तालाब या नदी ऐसा कुछ है, तो मैं थी और मेरे साथ एक और कोई थे, मुझे नहीं पता कौन थे वो। और वो एक घड़ा था, पानी वानी हम लोग उसमें कुछ भर रहे थे, ऐसा कुछ था, भरे थे। और उसके बाद अचानक से मुझे लगा कि मतलब कुछ आवाज आ रहा कान में, सीटी ऐसा कुछ बज रहा, फिर मेरा नींद खुल गया। उसके बाद फिर मैं कोशिश की तो मुझे कुछ देर, और वैसे जब मैं गुफा से निकली तो
तो आज भी कोई टिनिटस या ऐसा कुछ साइनस जैसा?
आपको कोई साइनस जैसा प्रॉब्लम या टिनिटस जैसा प्रॉब्लम है?
जी? साइनस का था पर अभी तो ठीक है।
साइनस नाक भर जाता हो ज्यादा?
नहीं, अब नहीं है, पहले था।
ठीक है ना। अभी अपन कोई रिलेवेंस बैठाएंगे, प्रेजेंट इशू का क्या रिलेवेंस था वहां पे बाद में चेक करेंगे।
और मुझे वो
आनंद जी।
रिलेशनशिप को लेके मैं गई थी।
ठीक है ना। तो कोई ना कोई आपको दिख रहा था पर वो आप पहचान नहीं पा रहे थे, उसका कुछ ना कुछ रेलेवेंस हो सकता है वहां पे। ठीक है ना।
हम्म, वो साथ में मेरे साथ वो भी थे, मतलब जो भी जो थे मेरे साथ वो भी पानी भर रहे थे, सब कुछ था।
वो आनंद जी। ठीक है ना। उस स्टोरी में कुछ आगे भी Twist होगा।
Okay, thank you sir.
अभी तो अपन, अभी क्या अपन उस स्टोरी में नहीं जा रहे हैं। पास्ट लाइफ रिग्रेशन थेरेपी में आपको एक counsellor again and again question पूछने के लिए बहुत नीडेड है।
Hmm
सिचुएशंस को चेंज करने के लिए, सिचुएशंस को समझने के लिए एक क्वेश्चंस का पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। क्या कर रहे हैं वो, आपके साथ क्यों है वहां पे, सर्च कीजिए। तो अपनी मेमोरीज को रिकॉल करने के लिए अभी अपन खाली उस मेमोरी तरफ जा रहे हैं, और उस मेमोरी के लगते हुए क्वेश्चंस बहुत होते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है पूछने, तभी हम कुछ तात्पर्य निकाल सकते हैं किसी भी चीज का, कंक्लूजन निकाल सकते हैं।
okay okay, thank you, thank you sir.
हाँ आनंद जी बताइए।
सर मैं सीढ़ियाँ उतरते टाइम लगभग अ, आधे के बाद मैं ट्रांस में चला गया, उसके बाद मुझे कुछ याद नहीं आ रहा।
ये बहुत अच्छा है कि हम अपन ट्रांस में थे। ट्रांस में क्या होता है कि हमारा माइंड बहुत स्लो हो जाता है, लेकिन जब भी हम नेक्स्ट उस लेवल में जाएंगे रात को सोते हुए, तो वो चीजें वापस याद आने लगेंगी। तो अभी टाइम दीजिए अपने आप को, रात में इंटेंशन पुटअप करके सोइए कि मैं उस प्रैक्टिकल को पूरा कर पाऊँ, अपने उस इशू को समझ पाऊँ, और आप इजीली उसको रिकॉल कर पाएंगे।
सर एक क्वेश्चन और पूछ सकता हूँ?
हम्म, पूछिए ना सर।
सर मैं जब भी मेडिटेशन या इस टाइप में बैठता हूँ तो मेरी लेफ्ट बॉडी ज़्यादा एक्टिव हो जाती है, ऐसे मतलब लगता है कि वो मतलब उसमें पावर ज़्यादा लग रहा है लेफ्ट बॉडी में।
फीमेल्स का क्या रोल है? आपके एंसेस्टर्स जो फीमेल्स हैं उनकी कैसी पर्सनैलिटी रही है, आपकी मदर की, आपकी नानी की, आपकी दादी की?
सर वो मतलब अपनी लाइफ में बहुत एक्टिव, बहुत पॉजिटिव थे।
एग्जैक्टली, एस, इसको ही फैमिली कॉन्स्टलेशन बोलते हैं। हमारे एंसेस्टर्स की जो एनर्जी होती है, लेफ्ट साइड हमेशा फीमेल्स रोल प्ले करती है, राइट साइड हमेशा मेल्स रोल प्ले करते हैं। तो जैसे भी पर्सनैलिटी आपके एंसेस्टर्स की फीमेल्स की होंगी, वैसे आपकी लेफ्ट बॉडी वर्क करेगी।
जी।
ठीक है ना। तो जब अपन मेडिटेट करते हैं अपने एंसेस्टर्स की एनर्जी के साथ लिंक्ड अप होते हैं, उनकी कॉर्ड्स हमारे साथ जॉइंट अप होती है, तो लेफ्ट बॉडी आपकी ज्यादा एक्टिव हो जाती है।
Thank you.
Poonam Mahesh ji,
अ, हाँ sir, good morning.
Good morning.
Sir, actually मैंने मैं ट्रांस में थी सर जब तक हम सीढ़ियाँ उतर रहे थे तब तक, और उसके बाद सर मैंने कंटिन्यू वॉयलेट कलर देखा सर। वो मुझे कुछ और दिख ही नहीं रहा था, वॉयलेट हट रहा था और रेड का रेड जगह ले रहा था उसकी, और कंटिन्यू सर वॉयलेट का गोला दिख रहा था मुझे।
ठीक है ना, इसका रेलेवेंस कभी हम बताएंगे। यही समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। हम कोई इवेंट्स को ही अपनी लाइफ का कुछ पार्ट समझते हैं, लेकिन फ्रीक्वेंसी ऑफ कलर्स हमारा माइंड परसीव कैसे करता है ये समझना बहुत जरूरी है कि वो किसी भी चीज को स्टोर कैसे करता है, कैसे स्टोर करता है वो समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारी जो चीज वो देखता है, सुनता है, समझता है, वो पुट कैसे करता है, याद कैसे करता है। महेंद्र पाल जी,
मैं रिलैक्स हो पाया था और रिलैक्स होने के बाद इसी लाइफ के कुछ बीच बीच सीन आ रहे थे सर।
ठीक है ना, कहीं ना कहीं वो रिलेवेंस होंगे। जिनको भरवा जल्दी जल्दी फिनिश करते हैं, मेरे नेक्स्ट मैच भी है।
विजुअल पार्ट सर एक्टिव नहीं रह पाता मेरा, कभी विजुअलाइजेशन नहीं हो पाता सही।
कोई बात नहीं ना। लोग विजुअलाइजेशन को बहुत बड़ा पावर समझते हैं। Visualisation is part of imagination. लोग विजुअलाइजेशन को बहुत बड़ा पावर समझते हैं, कोई ऐसा कुछ नहीं है। जैसे आंखें हैं, जैसे कान है, वैसे ही हमारी सारी फीलिंग्स हैं। सबसे बड़ी सेंस है सिक्स सेंस, जो कि थॉट में आती है खाली।
और थॉट तो बीच बीच आ रहे थे, अब इस लाइफ के भी आ रहे थे।
एक बार एक आदमी को पास चार्टर्ड प्लेन है तो क्या बैलगाड़ी में सफर करेगा? करेगा क्या? वो दिल्ली टू मुंबई वन आवर में पहुंच सकता है, तो क्या वो बीस दिन का सफर करेगा?
तो चार्टर में ही करेगा सर।
क्यों करेगा वो? बैल पे क्यों चढ़ेगा? तो ये सारी सेंसेस एक साइड पार्ट है। सबसे बड़ी सेंस है थॉट पैटर्न, क्लियर सेंटेंस। उसमें खाली थॉट्स में, विचारों में बात होती है, विचार आते हैं। और जिसको कुछ दिखाई नहीं देता, जिसको कुछ सुनाई नहीं देता, उसकी वही सेंस एक्टिव होती है। लेकिन क्योंकि वो उस थॉट को मान्य नहीं करते कि मेरे को ऐसा विचार है, नहीं नहीं नहीं, वो तो देखने की तरफ ही देखेगा तो अपन मानेंगे, वो देखने की तरफ ही ध्यान देते हैं, वो थॉट्स आते रहते हैं पर वो उसको रीड ही नहीं करते। तो उस सेंस की तरफ भी ध्यान दीजिए, क्या विचार आ रहे हैं, आता है कि नहीं, ऐसा दिख रहा है, नहीं नहीं ये तो मेरे मन का वहम होगा, ठीक है अपन आगे अभी दिखेगा कुछ उसको अपन मानेंगे, ठीक है।
उसी को पकड़ना सर जो थॉट आते हैं।
हाँ, थॉट्स आते हैं उनको भी देखिए कि क्या आ रहा है, ठीक है।
Thank you.
Chinku Barua जी, बहुत सारे हमारे साइंटिफिक कोर्सेज भी हैं, साइकिक पावर्स का हम कोर्स चलाते हैं जिसमें इन सब चीजों को भी समझते हैं अपन कि ये कैसे वर्क करती है सेंसेस हमारी।
हाँ जी सर।
बताइए ना बरुआ जी,
सर हाँ जी, मुझे ये बोलना है कि स्टार्टिंग में जब आपने बोला था आप किसी गाइड को कीजिए, तो मुझे ना जीसस दिखाई दिए। आज तक मैंने जीसस को प्रे तो नहीं किया है, मगर अ, वो मुझे दिखाई दिए। और जब मैं टनल में एंटर की तो वहां पे मुझे पहले से ही मतलब लाइट दिख रहा था। आपने बोला डार्क दिखेगा, बट मुझे लाइट दिख रहा था। तो मैं लाइट के साथ जब जा रही थी तो उसके बाद मुझे डार्क दिखना शुरू हुआ। और मुझे कुछ क्लियर पिक्चर तो नहीं दिखा, मगर कुछ आ रहा है जा रहा आ रहा है जा रहा है, ऐसे ही मतलब ऐसा फील हुआ। उसके बाद मैंने एक्चुअली लव रिलेटेड वो किया था, तो मुझे ये दिखा कि किसी ने मतलब कोई थे जिनके साथ मैं थी, बट बाद में उन्होंने शायद मेरे गले पे काटा या समथिंग ऐसा मुझे फील हुआ या वो दिखा फिर, और मैं पानी में तैर के गिर रही थी वैसा टाइप का।
आज भी आपकी प्रेजेंट लाइफ में कुछ इश्यूज चल रहे हैं रिलेशनशिप को लेके?
अभी तक तो मेरे लाइफ में कोई भी नहीं है, बट किसी को पसंद करती हूँ, बट अभी भी कुछ श्योर नहीं।
आपको ना इस परसेप्शन को दूर कर कर किसी रिलेशन में जाना चाहिए।
आ, जैसे कि कि कुछ होगा बोल के।
हम्म, तो उसको आपको इस इवेंट को डिलीट जरूर करना चाहिए।
अच्छा, तो डिलीट कैसे करूँ मैं इसको?
आएंगे ना भी, उस पर भी आएंगे। वानी जी, वानी जी, वानी जी,
अच्छा अच्छा, ठीक है। अच्छा, thank you.
हाँ हेलो सर।
चलो भाई।
सर मुझे अ, जैसे आपने बोला वो नंबर दिख रहे थे और मैं अ, रब कर रही थी, रब करते वक्त फिर मैं कंफ्यूज हो रही थी कि अच्छा सा रब हुआ कि नहीं, फिर से रब कर रही हूँ और दो दो बार कर रही हूँ फिर तो ये हुआ। फिर गाइड भी दिखे स्पिरिचुअल जो आपने बोला।
हम ना प्रेजेंट कॉन्शियसनेस में कभी नहीं रहते हैं, या तो पास्ट में जीते हैं या फ्यूचर में जीते हैं। या तो पास्ट के बारे में सोच रहे रहते हैं या फ्यूचर के बारे में कि अभी ये क्लास पूरा होगा तो कैसे, अरे लेट हो जाएगा तो ये काम कैसे होगा, पास्ट का याद आता रहता है, सारी चीजें।
हम्म।
प्रेजेंट में नहीं रहते।
हम्म कंफ्यूज।
हमारा सबकॉन्शियस माइंड प्रेजेंट में ही जीता है। तो आपको उन सब चीजों को पास्ट की और फ्यूचर की भुलाने के लिए एक एक्सरसाइज कराई गई, दैट इज 100, 98, 99, 90, बीच में एक आध वर्ड डिजिट में भूलता हूँ जान करके छोड़ देता हूँ जंप करने के लिए।
हम्म। हम्म।
वहां पे माइंड शॉक करता है, अरे ये तो सर 92 भूल गए, अरे ये तो 97 भूल गए। जैसे ही वो शॉक करता है, तो ये कुछ प्रैक्टिकल रूल्स हैं जो कि हम यूज करते हैं जब माइंड को अवेयर करने के लिए। माइंड अवेयर हो जाता है, अरे ये तो डिजिट ही भूल गए। तो इधर उधर से ध्यान हटाकर आपका पूरा ध्यान उधर ब्लैक बोर्ड पे लाने के लिए, प्रेजेंट मोमेंट में लाने के लिए ये प्रैक्टिस कराई जाती है। ठीक है, तो अभी अपन कुछ
और एक दिखा सर मुझे कि अ, मैं मेरे गाइड वो लेके गए अंदर और वहां पे एक अ, जैसा धुंधला सा ऐसा किचन दिखा, एक लेडी दिखी सलवार वाली। हमारे यहाँ सलवार तो मेरी मम्मी ने पहनी थी। तो और वो एक छोटी बच्ची ऐसा अ, थी, अच्छा था वो ग- मतलब इतनी भी गरीब नहीं थे वो, लेकिन उसने पैसे खर्च किए तो उसको मारा था, तो पैसे अब हाँ तो बचानी है ऐसा, तो ऐसा मुझे दिखा।
कहीं ना आज कहीं ना कहीं आज भी आप मनी कॉन्शियस ज्यादा होंगे, एक्सपेंडिचर करते हुए सोचते होंगे, एक्सपेंसेस करने के लिए जो मनी आपको चाहिए कहीं ना कहीं वो रेजिस्ट होती होगी, आपकी तरफ आती नहीं होगी। ठीक है, बहुत सारी चीजें रेलिवेंट होती हैं।
हम्म, हाँ वही वही है मेरा।
अब हम समझते हैं कि पास्ट लाइफ रिग्रेशन हमने समझा भी कुछ जा करके आज के प्रेजेंट इश्यूज को पास्ट में कहीं ना कहीं रेलेवेंस होता है और पूरे वर्ल्ड में बहुत फेमस थेरेपी है। तो हम एक कोर्स भी स्टार्ट करने जा रहे हैं ट्वेंटी नाइन से पास्ट लाइफ रिग्रेशन का, जो लोग थेरेपिस्ट बनकर थेरेपी करना चाहते हैं। ये एक बहुत फास्ट प्रोसेस था, लेकिन थेरेपी में थोड़ा टाइम चाहिए होता है उनको पास्ट लाइफ में ले जाने के लिए, बहुत सारी टेक्निक्स पास्ट लाइफ में ले जाने के लिए, साइंटिफिक प्रोसेस कि कैसे हम जाते हैं पास्ट में, उसको सीखकर हम अपना भी कुछ प्रोसेस बना सकते हैं पास्ट में जाने का। पास्ट की इवेंट्स को रीड करना, वहां पे एक पूरे काउंसलिंग कर कर पूरी एक पिक्चर क्रिएट करना कि क्या परसेप्शंस हैं जो कि आज की लाइफ में ट्रिगर कर रही हैं, और फिर थेरेपी देना, उसको डिलीट कर कर आज के जो उसको चेंज चाहिए वो चेंज दिलाना। एक वंडरफुल थेरेपी है, बहुत अच्छा प्रोफेशन भी है। अगर आप उस में इंटरनेशनल थेरेपिस्ट बनकर, इंटरनेशनल रिकॉग्नाइज थेरेपिस्ट बनकर, जेएचएससी से एक्रेडिटेशन हमारे कोर्स होते हैं जनरल हिप्नोथेरेपी स्टैंडर्ड काउंसिल से, जो मैं आपको इंटरनेशनल रिकॉग्नाइज थेरेपिस्ट बनाते हैं। आप उनके वेबसाइट पे भी रजिस्टर करा सकते हैं, अगर कुछ फीस भरकर आप रजिस्टर करेंगे तो वहां से भी आपको पेशेंट्स मिलते हैं और इंटरनेशनल रिकॉग्नाइजेशन भी मिलती है आपको। तो आप थेरेपिस्ट बनना चाहते हैं, तीन वंडरफुल कोर्सेज हम लेकर आ रहे हैं ट्वेंटी नाइन्थ को, ट्वेंटी से फोर्टीन्थ श्राद्धों का समय है, तो इसीलिए हमने ये कोर्सेज भी उसी टाइम में इंडल्ज करें। सबसे पहले हम करेंगे पीएलआर, पास्ट लाइफ में जाकर अपनी और दूसरों की लाइफ इश्यूज को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। देन हम करेंगे एंसेस्टर Healing. हमारे एंसेस्टर्स के कॉर्ड्स हमारे कंटिन्यूस लिंक्ड होते हैं, अच्छे या बुरे। यही टाइम पे हम श्राद्ध में क्या करते हैं कि जो उनको अच्छा लगता था वो खाना बनाकर पंडितों को खिलाते हैं, बर्ड्स को खिलाते हैं कि उनकी इंटेंशंस अगर कुछ खाने के प्रति है तो वो कंप्लीट हो। लेकिन खाली खाना इंटेंशन नहीं होता है, इंटेंशन घर भी होता है कि मुझे घर लेना है, मैं अब रिटायर्ड हो जाऊंगा तो सबसे पहले घर बनाऊंगा, और रिटायरमेंट से पहले तो क्या वो इंटेंशन फुलफिल हुई? था कि मैं अपने बच्चे और बेटी की, बेटा और बेटी की शादी कराऊंगा, उससे पहले चले गए। तो ऐसी मिलियंस ऑफ थॉट पैटर्न्स काम करते हैं। अभी आपने देखा कि एक एक लाइन काम करती है, ऐसे ही उनकी इंटेंशंस जो पूरी नहीं होती है वो कहीं ना कहीं हमारे लाइफ में किसी तरह के इश्यूज भी क्रिएट कर सकते हैं। उन्होंने सोचा था कि मैं गांव जाके घर बनाऊंगा, आप गांव की तरफ फोकस नहीं कर रहे हैं, वो आपके लिए कुछ इश्यूज क्रिएट कर रहे हैं। तो उनको समझना, उनकी अनफुलफिल्ड इंटेंशंस को कैसे एनर्जेटिकली आप फुलफिल करेंगे, उससे कॉर्ड लिंक जो है उससे कट ऑफ करेंगे, आपकी प्रेजेंट इंटेंशंस के साथ क्या वो रोल प्ले कर रही हैं, क्या आपकी मैनिफेस्टेशंस क्यों नहीं पूरा हो पा रही हैं, क्यों लाइफ में आप चैलेंजेस फेस कर रहे हैं, वो डिलीट करना, प्लस एज ए थेरेपिस्ट भी बनना, अपनी लाइफ से तो ठीक है, दूसरों की लाइफ से भी कैसे उन चीजों को ठीक करना, वो भी हम सीखेंगे। Third, last but not the least, world की बहुत famous therapy family constellation, YouTube पे इसको जरूर रीड करना, फैमिली कॉन्स्टलेशन को। जर्मनी में इसकी खोज भी, आज भी जर्मनी में 80% लोग अगर फीवर भी आता है तो फैमिली कॉन्स्टलेशन थेरेपिस्ट के पास जाते हैं, डॉक्टर के पास जाने से पहले थेरेपी कराते हैं कि क्यों मेरे पास ये चैलेंज आया है। टच करने मात्र से आपने बोला कि मैं आपको दादा बनने का परमिशन देती हूँ, एक फिजिकल आदमी को वो दादा की तरह, आपके दादा की तरह एक्ट करने लगता है, सोचने लगता है। ऐसी चीजें जो आपके दादा की लाइफ में हुई थी वो वहां पे रिकॉल करके बताता है। तो एक मैजिकल टेक्निक है, 8-10 लोगों का ग्रुप चाहिए होता है, लेकिन जब आप सीख लेते हैं तो 10 लोगों को और सिखाकर अपना एक ग्रुप बनाकर थेरेपी दे सकते हैं। वर्ल्ड में बहुत फेमस थेरेपी है और बहुत ही इफेक्टिवली वर्क करती है। यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने कि सीखा हुआ है, थेरेपिस्ट बने हुए हैं, और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने ट्रीटमेंट्स ले रखे हैं। और ज्यादा समझने के लिए आप यूट्यूब पे, क्रोम पे देखिए कि फैमिली कॉन्स्टलेशन क्या होता है, वो कैसे वर्क करता है, कितने मिरेकुलसली रिजल्ट्स आते हैं। यूट्यूब पे 8-10 लोग एक्ट कर रहे होंगे एक ड्रामा की तरह, उसको आपको देखिए कि कैसे वो काम करते हैं और कैसे रिजल्ट आते हैं। तीन वंडरफुल कोर्सेज हम ट्वेंटी नाइन्थ को स्टार्ट कर रहे हैं। ट्वेंटी नाइन्थ से फोर्टीन्थ, 15 दिन का एक कोर्स होगा जिसमें ये तीनों थेरेपीज कवर करी जाएंगी। और फीस इस बार ओनली 10,000 रखी है। 50,000 रुपीज हम फीस लेते थे फैमिली कॉन्स्टलेशन की कोरोना से पहले। 15,000 रुपीज फीस हमने फैमिली कॉन्स्टलेशन की ओनली कोरोना के टाइम पे ली है। फर्स्ट टाइम हम तीन वंडरफुल कोर्सेज को लेकर आ रहे हैं 10,000 रुपीज में। तो आज या कल आपको लिंक्स आ सकते हैं, तो आप अगर उनमें ज्वाइंट होना चाहें एज ए थेरेपिस्ट, लोगों के जीवन में बदलाव लाना चाहते हैं तो और प्रोफेशन अडॉप्ट, आप एक दो क्लाइंट भी डेली ले लिए तो टेन थाउजेंड डेली अर्न कर सकते हैं। अपनी फीस तो आप एक दिन में निकाल लेंगे, उसके बाद एक वंडरफुल प्रोफेशन को ज्वाइन करेंगे, लोगों के जीवन में बदलाव लाएंगे तो बहुत सारी ब्लेसिंग्स भी मिलेंगी, बहुत सारा सेटिस्फेक्शन भी मिलेगा, अपने जीने का एक एम भी मिलेगा कि मैं कुछ अच्छा कर पा रहा हूं अपने लिए और दूसरों के लिए। तो अगर आप इस प्रोफेशन में ज्वाइन होना चाहें तो प्लीज जो लिंक्स आएंगे उनको क्लिक कीजिए। अगर कोर्स को लगते हुए किसी को कोई क्वेश्चन हो तो हम पांच मिनट में उसको रिप्लाई कर सकते हैं। इससे नेक्स्ट बैच आज स्टार्ट होने वाला है NLP का एक बजे, उसमें हम NLP को समझेंगे, NLP क्या होती है, कैसे काम करती है। हर संडे इलेवन टू ट्वेल्व हम एक अवेयरनेस प्रोग्राम चलाते हैं थेरेपिस्ट के प्रति, डिफरेंट टाइप ऑफ थेरेपीज कैसे काम करती है, कैसे इजीली हम लाइफ को सक्सेसफुल बना सकते हैं, कैसे जॉय की फीलिंग्स के साथ हम रह सकते हैं, ये सब उसमें बताया जाएगा। तो आप एवरी संडे लिंक्स आते रहेंगे आपके ग्रुप्स में, आप उसको ज्वाइन करके आप ज्वाइन हो सकते हैं। आज हमने दो मीटिंग्स रखी हैं, एक बजे NLP का मीटिंग है और आज शाम को आठ बजे Hypnosis का कोर्स स्टार्ट होने वाला है। दस घंटे का, चार दिन के दस घंटे का कोर्स है, एक वंडरफुल कोर्स है। हम क्यों, कैसे, कब, क्या करते हैं, उसके क्या रीजन है, कैसे माइंड वर्क करता है, कैसे हम माइंड को वश में कर सकते हैं, कंट्रोल में। हम जैसा बोलेंगे वैसा। अब आज दिन तक क्या हो रहा था कि माइंड जैसा काम कह रहा है आप वैसा कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन आज के बाद आप माइंड को जो बोलेंगे वो एक एक्शन प्रोड्यूस करेगा और वो आपसे कराएगा। सेम वे में आप किसी और के भी मन को वश में कर सकते हैं। आप जैसा बोलेंगे वो सजेस्टिवनेस को एक्सेप्ट करेगा, वो वैसा करेगा। तो आप एक थेरेपिस्ट भी बन सकते हैं, आप एक अपने किसी भी प्रोफेशन को करते हैं, आप हाउस वाइफ हैं, आपको स्पाउस के लिए, बच्चों के लिए, हर व्यक्ति को Hypnosis की नीड है। तो दस घंटे का एक वंडरफुल कोर्स है, उसको भी जो ज्वाइंट होना चाहता है, नाइन्टी नाइन रुपीज में रखा है। वर्थ आपकी लाइफ की पूरी प्रॉपर्टी, पूरा फाइनेंस रख देंगे तो भी उसकी थॉट के इक्विवेलेंट बैठेगा। ये मेरा गारंटी, एक वंडरफुल कोर्स है और एक ट्रांसफॉर्मिंग कोर्स है। सोच बदल जाएगी, आप एक एक वर्ड सोचकर बोलोगे, जब आपको मालूम पड़ जाएगा कि हर वर्ड का क्या इम्पैक्ट है हमारी लाइफ में, हर वर्ड को सोच समझ के बोलेंगे। एक वंडरफुल कोर्स है, अगर आप उसको भी ज्वाइन करना चाहें तो नाइन्टी नाइन रुपीज में मात्र। लाइव कोर्स है जूम पर, प्रैक्टिकली चलेगा, सारे प्रैक्टिकल्स उसमें होंगे। आप टेलीपैथी सीखेंगे, आप टेलीकाइनेसिस सीखेंगे, आप माइंड रीडिंग सीखेंगे, mind power सीखेंगे, अपनी सेंसेस को वर्क करना सीखेंगे, आप किसी को भी हिप्नोटाइज करना सीखेंगे, आप अपने आप को सेल्फ हिप्नोटाइज करना सीखेंगे। बहुत सारी टेक्निक्स उसमें, कैसे एक सेकंड के अंदर हिप्नोटाइज करा जाए, कैसे तीस सेकंड में हिप्नोटाइज करा जाए, कैसे थेरेपी दी जाए, सब उसमें सिखाया जाएगा।
ठीक है, तो तीनों कोर्सेज के आज ग्लिम्स हैं, तो आप उनको ज्वाइन कर सकते हैं। हाँ जी पूनम जी कुछ पूछना चाहते हैं?
आ, सर ये Hypnosis का जो है ना, उसका जो आप अभी बोल रहे थे ना, जैसे पास्ट लाइफ रिग्रेशन का बड़ा वाला कोर्स आपने बताया, ये आएगा, उसका भी आएगा सर? जो 99 में है वो ही पूरा कंप्लीट है या आगे भी है उसका कोर्स?
देखिए नाइन्टी नाइन रुपीज तो ठीक है, अपन उसमें टेक्निक सीखते हैं, Hypnosis जानते हैं क्या है क्या नहीं है, कैसे काम करता है, कैसे हिप्नोटाइज करते हैं।
ओके।
और पास्ट लाइफ रिग्रेशन एक कंप्लीट कोर्स है थेरेपी का।
हम्म। ओके। हम्म।
जैसे अभी आप पास्ट लाइफ में चले गए पर उसका यूज क्या
हम्म।
क्या करा आपने, आपने बस मेमोरी को रिकॉल करा, उस मेमोरी को कैसे मतलब कि एक चैप्टर में कन्वर्ट करेंगे, क्या क्या चीजें सॉल्व करनी है, कैसे सॉल्व होंगी, कैसे उसके रिजल्ट, वो एक थेरेपी है डिफरेंट।
ओके। तो सर मुझे यही, मैंने आपको सर कांटेक्ट किया था एक्चुअली सर, मेरा कार्मिक अकाउंट मुझे पहले क्लियर करना है।
ठीक है,
मुझे बहुत सारे कोर्सेज में अभी टेन थाउजेंड का भी जो ट्वेंटी नाइन का है वो ज्वाइन करना चाहती थी बिफोर उसके।
मैं आपको पूनम जी और कुछ नहीं बोलता हूँ, twenty four, twenty five, twenty six, twenty seven, पहले नाइन्टी नाइन का कोर्स करो, उसके बाद आप समझो कि मैं क्या माइंड है, कैसे काम करता है, कैसे मैं थेरेपी ले सकता हूँ।
ओके। हम्म।
आप ना किसी को पैसा देंगे थेरेपी के लिए, मैं भी आपका वेट इसीलिए कर रहा था कि मैं आपको रिप्लाई नहीं कर रहा था। क्यों नहीं कर रहा था? क्योंकि पहले तो आपके परसेप्शंस को चेंज करना है, तो परसेप्शंस होते क्या है, कैसे वो चेंज हो सकती हैं, कैसे इवेंट्स को हम चेंज करके प्रेजेंट इवेंट्स को चेंज कर सकते हैं, वो आपको समझना पड़ेगा। पहले चार दिन समझो, फिर आप कहाँ तक जाते हैं, फिर उसके आगे भी आगे बढ़िए।
ओके। ओके सर, कोई इशू नहीं सर।
तो पैसा मेरी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले नहीं करता है, पैसा एक सेकेंडरी फैक्टर है। ऐसा भी नहीं कि मैं एक अर्निंग नहीं करता हूँ, और बहुत अर्निंग करता हूँ, एक हाई इनकम प्रोफेशनल्स के अंदर मैं आता हूँ, लेकिन वो गोल्स मैंने सेटअप कर रहे हुए, मुझे पता है वो आप पूनम जी नहीं देंगी तो सोना जी देंगी, सोना जी नहीं देंगी तो जिंकू जी देंगी, कोई ना कोई देगा। तो मैं बहुत फोर्स नहीं करता हूँ दूसरे लोगों की तरह, नहीं कोर्स करना ही है, ये नहीं करोगे तो ये हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा। आपको समझ में आएगा, आपको लगता है कि मेरे लिए कुछ इंपॉर्टेंट है तो उसको ज्वाइन कीजिए।
ओके।
और ये हंड्रेड परसेंट है कि हर कोर्स आपके लाइफ ट्रांसफॉर्मिंग होगा, कहीं ना कहीं अपनी तो चेंज करेंगे करेंगे, दूसरों की भी लाइफ चेंज करते हो जाएंगे। मैं आप सबको प्रोफेशनल्स बनाना चाहता हूँ, क्योंकि बहुत नीडेड है सोसाइटी को, प्रोफेशनल्स की बहुत नीड है। ठीक है वंदिता जी।
हाँ सर।
हेलो।
हाँ सर, एक क्वेश्चन मेरा ये है कि ये फैमिली कॉन्स्टलेशन सिर्फ ऑफलाइन ही हो सकता है या ऑनलाइन भी हो सकता है?
हाँ जी, ऑनलाइन भी हो सकता है, हम सेशंस भी लेते हैं ऑनलाइन। यहाँ पे भी बहुत सारे लोग हैं जो ऑनलाइन सेशंस लेते हैं।
जी। और दूसरी बात, अच्छा अच्छा। और अगर बीच में दो तीन सेशन नहीं कर पाए किसी रीजन से।
हमारा माइंड इमेजिनेशन, मैं आपको वंदिता जी आप कहीं ना कहीं थेरेपिस्ट के साथ जुड़ी हुई है आपकी, और अभी बता रही कि आप बहुत सारी थेरेपिस्ट भी करते हैं, तो ये क्वेश्चन आपके जो लोगों से सुना होगा वो आया होगा।
जी जी सर।
लेकिन हमारा माइंड इमेजिनेशन रियलिटी में डिफरेंस नहीं जानता है। आप ऑफलाइन है कि ऑनलाइन है उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है,
जी हाँ।
ठीक है ना। लोग बोलते हैं past life regression, past life regression भी लोग बोलते हैं कि ऑनलाइन नहीं हो सकता है।
और मेरे साथ तो सर मेरे लाइफ में तो काफी सारा मेरा लाइफ इमेजिनरी।
लोग ऐसा भी बोलते हैं कि पास्ट लाइफ रिग्रेशन ऑनलाइन नहीं हो सकता है।
हाँ
मैं ऑनलाइन ही करता हूँ, डेली आठ से दस सेशंस Hypnosis के लेता हूँ, लास्ट थर्टी टू ईयर्स से टीच कर रहा हूँ ऐसा।
जी सर, जब से मैंने वो ब्रायन वेस की बुक पढ़ी है ना, तब से मुझे ये लगता है कि मतलब मुझे अ, मैं भी एक केस स्टडी हूँ अपने आप में।
हम्म।
मतलब कभी कभी मैं आपको सुनती हूँ तो ऐसा लगता है कि मैं पूरा आपको सरेंडर कर दूं कि आप अभी इसको अ, मतलब अ, जैसे भी यूज करना है, मतलब इस पर्पस के लिए आप कीजिए, लेकिन उसके पहले इसमें जो भी चीजें चेंज करनी है, जो भी इसमें मॉडिफिकेशन करना है, जो भी मेरा प्रोग्रामिंग है उसको थोड़ा सा करके, और मैं मतलब मेरे अंदर पोटेंशियल पोटेंशियल बहुत है, बट उसको कहीं से कहीं कुछ स्टक हो रहा है, उसको मैं निकाल के।
अपन खुद भी कर सकते हैं, अपन खुद भी कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ चीजें रोक रही है। आप सीखी भी बहुत है पर उसको यूज नहीं कर पा रही है।
Yes sir, yes sir.
Great, ठीक है, तो अभी हम सेशन फिनिश करते हैं। मेरा नेक्स्ट सेशन है एक बजे।
तो सर जो बड़ा वाला कोर्स है उसमें एक एक और क्वेश्चन, बड़े वाले कोर्स में अगर मान लीजिए दो तीन सेशन में ट्रेवलिंग में हूँ, फ्लाइट में हूँ, तो कहीं ज्वाइन नहीं कर पाऊँ तो उस
सबके रिकॉर्डिंग्स मिलते हैं, सबके रिकॉर्डिंग्स मिलते हैं, ठीक है, सबके रिकॉर्डिंग्स मिलते हैं आपको।
रिकॉर्डिंग मिल जाएगी? ओके ओके।
लाइफ टाइम एक्सेस मिलता है उन रिकॉर्डिंग्स का, प्लस लाइफ टाइम सपोर्ट मिलता है। कहीं पे भी आपको क्वेश्चंस होते हैं हमारे ग्रुप्स के साथ, हमारे सीनियर्स के सीनियर्स बहुत लोग हैं।
जी। ओके सर।
सबसे बेस्ट बेनिफिट आपको ब्लेसिंग Healing हब में ये मिलेगा कि हर महीने दो चार सौ पाँच सौ लोग ट्रेंड होते हैं और सालों से ट्रेनिंग्स लेते आ रहे हैं। बहुत सारे सीनियर्स हैं जो आपको सपोर्ट करने के लिए तैयार हैं।
ठीक है सर।
बहुत सारे सीनियर्स आपको मिलेंगे जो कि रोल प्ले करेंगे, मॉडलिंग आप कर सकते हैं कि वो दस लाख रुपए महीने कमा सकते हैं तो मैं क्यों नहीं।
जी जी।
सबसे मेन क्या होता है कि आप सीख तो लेते हैं पर आपको कोई मॉडलिंग करने वाला नहीं मिलता है।
राइट। हाँ सर।
हम सक्सेसफुल तब तक नहीं हो सकते जब तक हम किसी की मॉडलिंग नहीं करें। एडवर्टाइज में मॉडलिंग क्यों यूज होती है?
जी।
एक सक्सेसफुल पर्सन को क्यों रखा जाता है? एक क्रिकेटर, एक एक्टर, एक पॉलिटिशियन क्यों यूज करते हैं? क्योंकि हम अपनी सक्सेस ढूंढते हैं कहीं ना कहीं वहां पे,
बिल्कुल।
और उस सक्सेस के ढूंढने के मोटिव को यूज करके वो आपको कोई प्रोडक्ट बेच रहे हैं,
जी।
आपके ट्रिगर्स को यूज कर रहे हैं।
जी हाँ सर, मुझे मेरा भी पर्पस मेन तो जैसे आपने कहा ना कि मनी या फेम भी इतना नहीं है।
अरे ये अपने आप में कंप्लीट कोर्स है। कोई पूछ रहा है कि ये बेसिक हो गया, ये कंप्लीट कोर्स है। Past life regression, family constellation, इनका कंप्लीट कोर्स है।
हाँ,
फैमिली कॉन्स्टेलेशन बहुत जगह दो तीन पार्ट में सिखाई जाती है, और इंडिया में भी आप देखेंगे फैमिली कॉन्स्टेलेशन की फीस पचास हजार रुपए से एक लाख रुपए तक है।
जी।
राइट राइट सर, मैंने सर्च किया है इसके बारे में और मैं अभी भी कुछ ग्रुप्स में हूँ।
तो वंडरफुल कोर्स है और साइंटिफिक किससे करा आपने?
जी सर, मैं कुछ ग्रुप्स में हूँ जहाँ पे मैं किसी किसी को एज अ लाइफ कोच और मुझे ऐसा लगता है इसी लाइफ में मैंने कई लाइफ जी ली है, तो बहुत सारा मेरे पास इनपुट भी है जिसको मैं खुद भी यूज कर सकती हूँ।
जी ठीक
तो बस उसको एक मुझे बैलेंस वे में और एक सिस्टमेटिक वे में बाहर लाना है, उसके लिए मुझे आपका गाइडेंस और मेंटरशिप चाहिए सर।
ठीक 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 है। तो अपन NLP का भी एक लाइव फ्री कोर्स है अभी एक बजे से दो बजे तक फाउंडेशन कोर्स है, अगर आप उनमें को भी ज्वाइन करना चाहें तो सबको आपको वहाँ पे भी
जी सर। यस सर, वो मैंने वाईएसआर का भी सुना है, NLP का, उसका भी तब से मुझे पता चला है, वो भी एक अच्छा इंटरेस्टिंग टॉपिक है और वो भी काफी यूजफुल है।
ग्रेट ग्रेट अपन एक बजे सब लोग मिलते हैं वहाँ पे, जितने भी लोग ज्वाइन करना चाहें वहाँ के भी लिंक आपको आ चुका है, आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं।
Okay sir, thank you, thank you sir.
सर और एक बार अ, और।